प्रवाद करने प्रवाद करते हुआ कि कल 15 अगस्त के उसर पर आपकी क्लास जो है उसकी छुटी रहेगी ठीक है खोश तो बहुत हो रहे हो तुम बोलो तो टेस्ट ले लू ठीक है नेक्स्ट बात मेरा टेस्ट भी पेंडिंग है और टेस्ट जो है वो किसका है तो अपन लास्ट टॉपिक जो लिए थे मराठा मैं एक साथ पुरा लूँगा बस्तर का इतिहास ठीक है जो प्रबाबली फ्राइडे साटरडे ऐसा कुछ रहेगा समय ठीक है तो आप लोग उस निवेदन है कि आप लोग पढ़ लो अभी से ठीक है अब बेसिकली हम लोग लास्ट क्लास की कोही अपन क्या कर रहे हैं तो आगे बढ़ा रहे हैं अज सही रोग आंदोलन जो है उस आंदोलन के बचे हुए जो घटना करम है जो इवेंस हैं उनको क्या करेंगे अपन अभी खतम करने वाले हैं ठीक है सबसे पहला जो बहुत महतुर्पून टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे वो है पंडित माखन लाल चतुरवेदी का उजस्वी भाषण हा की ना यही है ठीक है इधर ज्यान दीजिए पंडित माखन लाल चतुरवेदी का ओजस्वी भाषण इंग्लिश में पंडित माखन लाल चतुरवेदी इस स्पिरिटेड स्पीच ठीक है डेट बारा तीन उननिस सो एक्किस बारा और एक्किस उल्टा पुल्टा महिना मार्च और वर्ष तो उननिस सो ही चल रहा है भी हा की ना उननिस सो इक्किस ठीक है ना ऐसा था बिलास्पूर क्या था लोकेशन बिलास्पूर और यहां पर हुआ क्या शेत्री राज नैतिक परिशद तो बिलास्पूर में क्या हुआ रीजनल पॉलिटिकल काउंसेल क्लियर है डेट क्या था बारा तीन उननिस सो इक्किस है डन अब इसमें क्या हुआ पंडेट जो माखन लाल थे उन्होंने एक ओजस्वी भाशन दिया क्या दिया एक बहुत स्पिरिटेड स्पीच दिया ओजस्वी भाशन दे दिया ठीक है अब इसमें इन्होंने क्या किया यह जो भाशन था यह अंग्रेजों के अब होता क्या है इनके ऊपर ना आरोप लगा देते हैं किसका राजद्रोग बुले इन्होंने क्या किया है राजद्रोग किया है ट्रीजन और इनके खिलाफ वारेंट जारी हो जाता है समझे की नहीं समझे तो बारा मार्च को भाशन दिये और बारा मई दो महीने बाद मार्च को भाशन मई में गिरिफ्तारी ठेक है कि नहीं है क्या हो गए ये गिरिफ्तार हो गए और गिरिफ्तार होकर ये कहा जाते हैं पता है बिलासपूर ये बिलासपूर कहा पहुँच गए मार्च में भाशन दिये जबलपूर से गिरिफ्तार हुए कहां मईने बारा मई कहां से गिरिफ्तार हुए है जबलपूर ठीक है ना? लिख देता हूँ मैं इनका जो अरेस्ट था वो कहां से था जबलपूर से और रखे कहां इनको बिलासपूर जेल में अब बेसिकली इनके उपर मुकादमा चला क्या चला? मुकादमा और ना पाँच जुलाई की बात थी कितनी जुलाई? पाँच जुलाई और गर्ष था उन्नेसो इक्यस ठीक है? इनको हो गई सजा क्या हो इनको? सजा कितने महा की? आठ महा की सजा एट मंच का इनको क्या किया गया? इंप्रिजन्मेंट जेल ठीक है के नहीं है? अब इसी के विरोध में इसी के अगेंस्ट में बिलासपुर में एक सारवजनिक सभा होती है एक आम सभा होती है एक जैनरल ग्यादरिंग, मीटिंग समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है? कहा पर? तो बिलासपुर में क्या होई एक? सारवजनिक सभा अब ये दो सारवजनिक सभा थी आम सभा थी बिलासपुर में इस सभा में संबोधन प्रसाइडिड ओवर बाई किसका था? पंडित, रवी, शंकर, शुक्रुण पंडित, रवी, शंकर, शुक्र लगा संबोधन था ठीक है कि नहीं है? पहली बात इसमें ध्यान रटना कोर्ट का ना एक मुलाजिम था मुलाजिम कहलो मतलब जो कोर्ट में क्या करता हो? काम करता हो वरकर जिसका नाम क्या था? गंगा प्रसाथ तिवारी नाम लिखे? गंगा प्रसाथ तिवारी जो है ना इन्होंने क्या किया? तो कोर्ट जो थी उसमें से इनकी जो नौकरी थी उसका किया क्या? त्याग गंगा प्रसात्य वारीट है क्लियर है इस मीटिंग में और कौन-कौन था ध्यान रपना राइपूर से एक जन आप गित बिल गए राइपूर से एक और है मतलब राइपूर से कुल किते हुए दो तो राइपूर से अगले कौन पता है तो पंडित माधव राव सप्रे कौन थे? पंडित माधव राव सप्रे दो जन बिलासपूर से क्या-क्या नाम है? इ- राघुवेंद्र राव और ठाकूर छेदी लाल सिंग तो ध्यान रखना दो बिलासपूर और दो राइपूर एक दुर्ग का क्या नाम है? घन श्याम सिंग गुप्त घन श्याम सिंग? समद में आया कि नहीं आया? अब ये सभावा भात हुई अब उनको जेल होई गया समझ रहेंगे नहीं समझ रहे हैं तो जेल में रहते हुए इन्होंने तीन कविताय लिखी कौन? पंडेट माखनलाल ने खीक है कि नहीं है? कौन-कौन सी तीन कविताय थी? पुष्प की अभी लाशा फिर है परवत की अभी लाशा और पूरी नहीं सुनो गे पुष्प की अभी लाशा, परवत की अभी लाशा पूरी नहीं सुनो गे तान इन तीन कवितायों की रचना की पंडेट माखनलाल चतुरवेदी ने बिलासपुर जेल में कौन से जेल में? कभी ना बहुत स्पेसिफिक MCQ पूछने लगता है पता है? रचना कहा की करके तो ध्यान रचना कौन सी जेल थी? विलासपुर समझे की नहीं समझे? ठीक है? डन यहाँ तक? तो यहाँ पर पंडेट माखनलाल चतुरवेदी का ओजस्वी भाशन वाला जो सेक्शन था वो हो गया? ठीक है की नहीं है? अब इसके बाद आपन नेक्स देखेंगे ना तो नेक्स क्या है पता है? तो कुछ ना राश्ट्री नेता हैं ठीक है? और बेसिकली उनके चत्तिसगण आगमन की बाद की गई है हा की ना तो राश्ट्री नेता बोले तो नाश्टनल लीडऱ् हा की ना तो नाश्टनल लीडऱ् राश्ट्री नेताओं का चत्तिसगण आगमन कौन-कौन? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ठीक है की नहीं? क्या नाम है डॉक्टर? राजेंद्र प्रसाद और उसके बाद है सी राज गो-पा-ला-चारी ठीक है की नहीं है? फिर तीसरी होंगी सुभद्रा कुमारी चौहान हा की ना सुभद्रा कुमारी ठीक है की नहीं है? तो ये ती राश्ट्री नेताओं का नाम लिखा है एक नाम यहां पर नहीं लिखा है उनका नाम है महात्मा गांधी तो उनके आगमन पर तो सेबरेट चर्चा होगी समझे की नहीं समझे? मतलब अगर लिखा हो ना लिखा हो आप तो इस नाम को स्वयां लिखी सकते हैं समझे की नहीं समझे? महात्मा गांधी को आप लिखी सकते हैं राश्ट्री नेता जिन्होंने चत्तिस गड़ जो आए कहलो जिन्होंने क्या? जो चत्तिस गड़ आए कौन सा? नॉन कॉपरेशन मुवमेंट अज सही हो गांधुलन के दोरान ठेक है? इनका तो इनका व्यातक है बहुत आगमन इनके आगमन पर तो विशेश रूप से भी हम 15 मट चर्चा ही करेंगे कि क्या क्या हुआ क्या क्या नहीं हुआ करके यहाँ तक समझे की नहीं समझे आप सभी अब इसके बाद ध्यान रखना है आपको तीन नेता का नाम और लिखा होगा एक का नाम है सेट गोविंद दास हा की न? उसके बाद जमना लाल बजाज सेट गोविंद दास जमनालाल पजाज और फाइनली तीसरा नाम क्या लिखा हुआ है तो लिखा हुआ है क्या? मौलाना कुतुबुद्दीन वही है की नहीं है? मौलाना कुतुबुद्दीन अब ध्यान रखना इन तीनों के बारे में लिखा होगा कि ये लोग राइपुर आए और गांधी जो चौक है वहाँ पर सभा को क्या क्या है? इन्होंने संबोधन दिया या संबोधित किया अड्रेस किया क्या किया? अड्रेस किया गैदरिंग को किसने? सेट गोविंदास जमनालाल बजाज मौलाना कुदबुद्दीन ठीक है की नहीं है? डन? ठीक है जमनाल पसाद वर्मा कौन थे? कुछ भी अपने माँदाई अरे बिलासपूर में दो दुकाने थी ना एक का नाम क्या था? खादी बनना दूसरा सुदेशी स्टोर खादी बनना रियाद करो देवतादीन थे बारी हा की ना स्वदेशी स्टोर जमना पसाद वर्मा तब याद करो चिला चिला बुला था जमनालाल बजाज मत कर दे ना नाकपुर पहुच जाओगे ध्यान आ रहा है बस यही समस्या है कि तुम लोग को हमेशा एक जामवन्त चाहिए ठीक है कि नहीं है मतलब आप लोग यह सोच रहे हो कि आप लोग को जब परिक्षा होगा तो मैं खिड़खीक बाहर से चिलाओंगा पिक्चर देखें जॉली एलेल बीटू देखेऽ नहीं है नहीं देखेऊ तो जो नहीं देका एक समद्रव उसमें ना अख्षा कुमार बहार से बच्चे लोगों चीटिंग करा कराता है तो ऐसे मैं भी क्या कर गूंगा में से लिखो और माही कुल्च बाहन बढ़न बढ़े रहोंगा और चीटिंग करवाऊंगा हाँ चलो लिखो कौन कौन से राष्टी निताओं का चत्तित गड़ में आगमन हुआ था लिखो चलो सबसे तहले लिखना देखो क्रम में एक साथ मत लिखना आगे फीछे लिखना चेकर को पता चल जाएगा पहला महात्मा जानी इवन रोल नंबर वाले अगला कौन से लिखोगे और रोल नंबर वाले कौन से लिखोगे ऐसा चाहते हो गया तुम लोग मत करो यार पढ़ाई करो चीक है आप लोग को अभी शायद अहसास नहीं हो रहा हूँ बट टाइम बिट्विन ऑगस्ट अंड दिसम्बर इट फ्लाइज अवे अगस्ट से दिसम्बर के बीच का जो समय है न वो सट सगाया हो जाते हैं पता ही नहीं चलता है ठीक बात हाँ की ना चलिए अब नेक्स्ट न मैं आप लोग को क्या बताने वाला हूँ असायोग आंदोलन के समकाली कुछ महत्वपून घटनाक्रम समझ में आया की नहीं आया ऐसे इवेंट्स या इम्पोर्टन इवेंट्स विच अब आक्चुली ओकर्ड इन कंजंक्शन विट दी नॉन कोपरेशन मुवमेंट ठीक है तो आ सहयोग आंदोलन इसके समकालीन इवेंट्स ओक्रिंग इन कंजंक्शन विट नॉन कोपरेशन मुवमेंट ठेक है के नहीं है देखिएगा एक है कंडेल नहर सत्याग्रा कंडेल नहर सत्याग्रा ये स्टार्ट हुआ जुलाई उन्निस्सो बीस 1920 समझ में आया की नहीं आया और इसी कंडेल नहर सत्याग्रा के चलते महात्मा गांधी का चत्तिजगर में हुआ प्रथम आगमन गांधी जी का प्रथम आगमन फर्स्ट अराइवल ठीक है कि नहीं क्या हुआ कंडेल नहर सत्याग्रा नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है क्या तो है सिहावा नगरी जंगल सत्याग्रा ठीक है कि नहीं है ये शत्तिजगर का पहला जंगल सत्याग्रा ये चत्तुर का पहला सत्याग्रा ठीक है कि नहीं है इसका डेट याद रखना है 21 1922 तो 21 और 22 ही होता है ना गिंती करो गए है तो 21 प्लस 1 इस वाट 22 ठीक है ना पूट-पूटांग डेख रहे हो मेरे को इसलिए पूछा पाएं फाइनली होगा क्या प्रथम मिल मजदूर आमदोलन फर्स्ट मिल लेबर मुव्मेंट इंच अप्तिस गड़ ठीक है कि नहीं है इसका सिर्फ वर्ष मिलेगा 1922 1920 समझे कि नहीं समझे क्लियर है तो ये असजयोग आमदोलन के समकालीन घटना क्रम है ठीक तो इन सभी को आज की ग्लास में हमको क्या करना है देख लेना है ताकि असजयोग आमदोलन वाला जो सेक्शन है वो सेक्शन क्या हो सके खतम हो सके ठीक है कि नहीं समझ गए चलिए अब सबसे पहले अपन किस से स्टार्ट करें कंडेल नहार सत्यागरा ठीक है कि नहीं है कंडेल नहार सत्यागरा इसको इंग्लिश में भी कंडेल नहार सत्यागरा ही लिखना कैनाल सत्यागरा नहीं कर देना समझे की नहीं समझे जुलाई उन्निस्सो क्लियर है ये समझे की नहीं समझे ठीक है सबसे पहली बात इसके नेत्रत्व करता इंगलिश में क्या बोलोगे लीडर तो नेत्रत्व करता या लीडर कौन थे तो पंडित, सुन्दर, लाल, शर्मा, समझ गये कि नहीं समझ गये? और इनके दो सहयोगी थे, तो सहयोगी में ध्यान रखना एक, बाबू, छोटे, लाल, श्री वस्तव, समझे कहीं समझे? तेर है ये बाद, और दूसरे जो सहयोगी थे, उनका क्या नाम था? तो नारा, यन, राओ, मेघा, ठीक है कि नहीं है? अगला पोइंट जो है, वो क्या है? स्थान है, लोकेशन है, क्या था? कुरूद के पास, कौनसा गाओ? कंडेल, क्लियर है? ग्राम का नाम क्या था? कंडेल, डन, अब समझेगा, इसके पीछे का कारण, रीजन क्या था, पता है? तो ये था, नहर कर, कौनसा कर? नहर कर, ठीक है? एक प्रकारा टाक्स था, जो इरिगेशन परबस्के ले लिया जाता था, क्लियर है ये बात? अब अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे ना, तो पूरे घटागरम को डीटेल में एक्स्क्लेइन किया है, हाँ की ना? तो अच्छे से सुनो, अब बुक सुक्सुमत देखो, इधर पे ध्यान दो, तो मैं आप लोग को बता देता हूं, क्या क्या हुआ था? देखें, ये कहानी जो है ना, इसका बैक ग्रॉप लगभग 1914 से 1923 के बीच का चलता है, ठीक है? इस समय माडम सिली डाम बनाया जाता है और उद्री डाम बनाया जाता है, ब्रिटिशर्स का लॉजिक जो था वो ये था, कि ऐसे डाम से अगर अपन बनाएं, और इसके माध् से किसानों को पानी दें, तो हम लोग किसानों से क्या खरी ले सकते हैं? टैक्स ले सकते हैं, क्यों? क्योंकि 36 गड़के जिस भाग की हम चर्चा कर रहे हैं वो बेसिकली एक फसली है, एक फसली होने का मतलब क्या है? यहाँ पर खरीफ की फसल हो सकती है मौनसून के कारण, बाकी फसल दिक्कत है, क्यों दिक्कत है? और दिक्कत इसलिए है क्योंकि रभीक समय हमारे यहाँ पानी नहीं होता, तो यहाँ तो बारिश हो, तो हमारे यहाँ ठंड में बारिश होती है क्या? नहीं होती, यहाँ तो फिर क्या हो भई? तो यहाँ तो फिर आप ग्राउंड बात है, यहां कि यह मिल गया, तो अच्छा है, नहीं मिला, तो गया, पैस अडू गया, समझे के नहीं समझे, क्लियर है यह बात, ठीक है, अब इसके बाद देखना क्या होता है, बिटिशर्ज बड़िया दिमाग लगाए, कि हम लोग लोगों पानी देंगे, और लोग बदलें क्या देंगे, तैक्स, अब बिटिशर्ज ना यह चाहते थे, कि लोग जो है न, वो 10 साल का कॉंट्राक्ट साइंगरे,। कितने साथ का कॉंट्राक्ट साइन करें? दस साल का. और लोग जो हैं, दस साल के कॉंट्राक्ट में क्या करें, भई, पैसा दें, और बढ़ियस महर का पानी यूज करें. ठीक है कि नहीं है? और लगभग ऐसा वो कितने गाउन चाहते थे? पाँच गाउन में. ठीक है कि नहीं है? लेकिन ये जो 10 येर की विवस्था थी, जिस कॉंट्राक्ट पर साइन करवाना चाहते थे, उसका वैल्यू बहुत ज़्यादा था. उसका वैल्यू क्या था? बहुत ज़्यादा था. और वैल्यू इतना ज़्यादा था, कि किसानों को कैल्पूलेशन पर ये लगा, कि इतना सारा टाइक्स देने सच्छा है, खेती ना करना. तो उन्हें लोगोंने साफ साफ ब्रिटिशर्स को मना कर दिया. क्या बोल दिया? ये बोल दिया, कि देखी ऐसा है, कि हम लोग इसको साइन नहीं करेंगे. समझ गए? अब ब्रिटिशर्स जो है, थोड़ा सा क्या हो गए? वो लोग व्याकुल हो गए? ताही, इतना सारा खर्चत कर दिये थे. और लोग साइन अगर ना करें, तो नुकसान वाली बात है. हाग की ना? तब ये लोग सोचते हैं कि लोगों को कैसे भी करके क्या किया जाए? दबाव पुरुवत साइन कराया जाए. तो दबाव डालने के लिए क्या करते हैं? लोग एक प्लान मनाते हैं. प्लान ये था कि रात को क्या करेंगे? नहर जो है, इसको फोड़ देंगे. क्या करने के लिए? टाक्स को देने के लिए. और नहीं तो लोगों को परमसर चार्ज लगा देंगे. वसूली कर लेंगे टाक्स का. ये पुरा प्लान बना लिए. और ऐसा करते हुए, हुआ क्या? एक दिन रात को अगस्त का महिना था, जाते हैं, नहर को फोड़ देते हैं, ठीक है कि नहीं है? अब दुनिया भगवान नाम का भी तो चीज है ना? उसी रात को भैंकर बारिश भी हो जाती है. उसी रात को भैंकर बारिश भी हो जाती है. अब अब लोग सुबह उड़के देखते हैं, तो नहर थूटा और खेतों में पानी, Britishers बोलते हैं, तुम लोग पानीक चोरी किये हैं, तो हम लोग नहीं किये हैं, पानीक चोरी, भगवान गिरा है पानी, और बांध कैसे फुटा है, इसको हम लोग नहीं जानते हैं, बांध मतलब उस ताइट से बंधा हो, वो भी बांध तम अब नहें है ना उसका समझे के नहीं समझे मतलब नहर कैसे पूठा आम लोग नहीं जानते ठीख है द्लाओ फ़ी खोटो लो कौंसा पानी और नहर का पानी है घणने पानी के कोई कौन सा पानी ये करके इंपॉसिबल सा बात है तो लोग तो हाँ खड़ा कर दिये बोले नहीं भाईया हम नहीं किये अब बिडिशास कोई बात पता थी बिडिशास उनके उपर क्या कि चार हजार तैटेस रुपय का सरचार्ज लगा दिये कित रुपय का चार हजार कि ठीच है कि नहीं हैं अमेरे को इक इस बताओ हुएँ बात करभे हैं सो साल पुरानी है सु wreckage अब साल पुरानी बात में अब उस समझ 4,000 रुपय का चा राजी हो रहेगा 4000 रुपए तो आज भी बहुत जादा है न किसको कम लगता है है कोई लाव निकालो एक कम है तो लाव निकालो में रेक दो बटन लगा को बैठो यार क्लास में तुम कहाँ संजय दद बन रहे हूँ तो 4000 रुपए किसान बोल दिए भाईया हमारे पास इतना पैसा ही नहीं है कि हम 4000 रुपए पटा सके समझे की नहीं समझे अब ब्रिटिशर्स क्या कि यह पता है ब्रिटिशर्स नहीं जितने किसान थे इनका सब का क्याटल मवेशी उठाए और ले गए अब बोले कि हम लोग अगर तुम लोग पैसा नहीं दोगे तो हम लोग क्या करेंगे तुम्हाए मवेशियों को कुर्क कर देंगे विलॉक्षन देम ओफ समझे की नहीं समझे तब किसान जो है वो जाकर सुन्दलाल शर्मा से मिले बताये पूरी बात तब सुन्दलाल शर्मा और उनके दो सही होगी नरायन राव मेगा वाले और बाबु छोटे लाल श्रिवास्तव इन लोगों ने एक्स्टेंसिवली उस एरियम क्या किया पता है तरीके से उस एरिया में गए लोगों जागरुक किया दोरा करकरके और जागरुक करके क्या बताया है उनको बताया कि ये बिडिशर्स गलत कर रहे हैं आप लोग इनका साथ मत दो अगर ये लोग ऑक्शन के लिए बुलाएं कभी मत आना और इस बात का असर भी हुआ लोग जो है वो अउक्शन के लिए आये ही नी बिडिशर्स ने उक्चन कॉल किया कई आर कोई आया ही नी जानवर लेने के लिए समझे के नहीं समझे तो फैस में फपर फेज Pengaya तो चोटा सा एक moral विक्टी तो में गया फिर मॉरल विक्ट्री में गया ना लेकिन असली विक्ट्री तो बाकी था कैसे बाकी था असली विक्ट्री वो ऐसे कि भाईया अभी तो जान और उनीक पास है और सरचार्ज लगा हुआ है हा की ना तब पंडित सुन्दलाज शर्मा सोचते हैं कि भाई अब किया क्या जाए तब उनके दिमाज में एक आईडिया आता है कि क्यों ना महात्मा गांधी को यहाँ इन्वाइट किया जाए बुलाया जाए महात्मा गांधी इस समय तक ने एक नाशनल लीडर बन के भर चुके थे क्यों चमपारण हो चुका था मिल मजदूर आंदोलन हो चुका था और इन सभी आंदोलन जो थे उसमें महात्मा गांधी सबसे बड़े नेता बन कर उभ रहे थे और बहुत सक्सेस्फुल ये दोनोक दोनों मुवमेंट्स थे ठीक है कि नहीं है महात्मा गांधी को यहां पर बुलाया जाएगा ठीक है कि नहीं है हम महात्मा गांधी की और जो स्टोरी है ना उसको अभी के लिए हम लोग प्लॉक पॉस कर देते हैं पता नहीं वन से क्यांद्स को इस कॉलिंग हलो पता नहीं है बढ़िया सा ना एक रिदम क्रियेटेड रहेगा सब बढ़िया चल रहोगा तो अचानक से न उसमें डिस्टर्ब किया जाता है क्यों पता है जीवन तो चालेंज है ना तो चालेंज किया जाता है अच्छा कर रहे हो ना इसको तोड़ो फिर से अच्छा करके दिखा कोई बात नहीं हमातरोज का काम है ठीक तो मैंने क्या कहां मैंने कहां कि महात्मा गांधी को बुलाने का डिसाइड किया गया अब आल टुगेदर महात्मा गांधी का जो एंट्री की कहानी है चत्रगर में पुरेक पुरे विजट की कहानी है इसको मैं सेपरेट्ली डील करूँगा तो अभी के लिए हम इतना मानते हैं कि महात्मा गांधी को बुलाने के लिए कौन चले गए सुन्दलाल शर्मा सुन्दलाल शर्मा कहा गए तो आपको याद वोगा मैंने बताया था विशेश अधिवेशन जो है सितंबर में कहा था कलकत्ता हाकिना और वार्चिक अधिवेशन दिसंबर में नाकपुर में हाकिना तो कलकत्ता में जो अधिवेशन हुआ और नाकपुर में जो अधिवेशन होना था इसके बीज का जो समय था ना इस समय में गांधी जी कलकत्ता में थे कहां थे कलकत्ता तो यहां से सुन्दलाल शर्मा गए कलकत्ता ठेक है और दिसंबर के महीने में महात्मा गांधी कहां पहुंचे 36 ठीक है कि नहीं है तो खेर उनके आने की कहानी को तो अपन देखेंगे यहां पर हुआ क्या जैसे ही महात्मा गांधी को बुलाने के लिए सुंदलाल शर्मा गए बिटिशर्स जो है ना थोड़ा सा वो डर गए कहल हो क्यों डर गए क्योंकि इसी समय हाल में नॉन कॉपरेशन मुवमेंट चालू हुआ है ठीक है कि नहीं है 36 गण में अगर बहुत बड़े स्वरूप में देखोगे तो आंदोलन अभी तक फैला नहीं है परिको कि यह बात तो किसकी हो रही आगा सितंबर की बात हो रही उन कमढ़न को लीड़ ना करने लग जाएं समझे कि नहीं समझे तो वो लोग क्या डिसाइड करते हैं कि यह जो कंडेल नहर सत्याग्रा जो है ना इसके मैटर को क्लोज कर दिया जाए गांधी जी के आगमन से पहले समझे कि नहीं समझे इंटर्नली वो डिसाइड हो जाता है Internally क्या हो जाता है वो? Decide हो जाता है. और इसके बाद राइपुर के डिप्टी कमिश्टनर इनको भेजा जाता है that तुम जाओ और तुम छेत्र का दौरा करना और दौरा धिरने के बाद ये बोलना कि पानी की छोडी का आरोप जो है वो आरोप क्या है बेकार है गलत है बेगुनियाद है समझ में आया कि नहीं आया और क्या गरना जो सरचार्ज मांट है उसको वेव औफ कर दिना का क्या आर्थ होता है देना समझें कि नहीं समझें तो इस प्रकार से राइपुर के डिप्टी कमिश्णर दौरा किये क्या बोले कि पानी की चोरी यह जो आरोप है यह आरोप कैसा है कि एक्टिवेट कर दूं क्या बेगुनियाद है इस बेसलिस समझायक निया बेगुनियाद होना मतलब कम्प्लीटली बेसलेस है ठीक है कि नहीं है और सरचार्ज इसको क्या कर दिया वेव उफ सरचार्ज कितना रुपया था चआर्ज करें इस बाद बता को गपता हूं ग्रंथ काडमी की दो उख्प में दो अलग अलग देता है 4,033 भी है, 4,033 भी है 4,033 भी है, 4,303 भी है दूनों government records में है तो भई, अब हम तो दोनौ नहीं मान सकते न दोनों माना जा सकता है गया तो एक मान से 33 मान लेते है आखिर तो wave हो नहीं है कौन सा पैसा जाना है ठीक है कर नहीं है हो गर हानु नहीं कवर हाथ उठायो उठाया संकरा थसते हैं मैं बोला कि अब उठेंगी बुलेंगी बल्ले करेंगी ठीक है हो गया अब क्या किया जाय बताएं मात्मा गाधी का प्रथम आगमन क्वेश्चन लिखलो यार चरह दुतीन क्वेश्चन दिमात्मा आ रहे लिखलो कंडेल नहर सत्याग्रह पर टिपणी लिखिए कंडेल नहर सत्याग्रह पर टिपणी लिखिए राइट नोट ओन कंडेल नहर सत्याग्रह सिक्स्टी हंड्रेट दोनों कर सकते हो राइट नोट अन कंडेल नहर सत्यागर ना क्या नाल फेनाल नी करना क्या गरना नहर नहर सत्यागर समझे की नी समझे हो गया ना अगला कोश्चन लिखना महात्मा गाधी के छत्तस गड में प्रथम आगमन का क्या उद्देश्य था महात्मा गांधी के छत्तिस गड में प्रथम आगमन का क्या उद्देश्य था वट वस दी अब्जेक्टिव औफ महात्मा गांधी's फॉस्ट विजट तू छत्तिस गड वट वस दी objective of महात्मा गांधी is first visit to छक्तिसगर 60 world limit 60 अगला question लिखना first visit को second visit करना first visit को क्या करना second visit करना ठीक है कि नहीं है हा कि ना अगला question लिखना सिहावा नगरी जंगल सत्याग्रह कब और क्यों हुआ था सिहावा नगरी जंगल सत्याग्रह कब और क्यों हुआ था why and when did the सिहावा नगरी जंगल सत्याग्रह happen Why and when did सिहावा नगरी जंगल सत्याग्रह हापिन? 100 वर्ड्स 100 शब्द अगला कोशन 36 गड़ में हुए मजदूर आंदोलनों को विस्तार से समझाईए 36 गड़ में हुए मजदूर आंदोलनों को विस्तार से समझाईए Explain the labor moments that occurred in 36 गड़ in detail 175 वर्ड्स और 100 वर्ड्स दोनों मैं कर सकते हूँ प्राक्टिस 100 एक सोपस्था ठीक है इतने सारे कोशन ना आज की क्लास में बनेंगे सारेक सारे एक साथ लिखवा दिया हूँ ठीक बात तोटल सौ ओपर हो गया होगा ने कॉष्ण मिनीमम दस को दिखाय हूँ क्या लिखके मिरको मिनीमम दस क्या मिनीमम दस लोग नी दिखाय रहु लगने एक दस एंसर क्या दिखाय होगे तुम लोग ठीक है, जितने में questions दिया हूना, अगर मोटा-मोटा इन लोग को practice कर लोगे इतने सारे questions को, तो CG history का जो section है, उसमें एकदम से, जितने question है ना, हो गयते ही आश्रोट अब जो आएगा ना, इनीक बीच बीच में से आएगा, हो सकते हैं, एक दो अलग आजाए, तो आएगा इनीके बीच में से, इस बात को मानके चलिए, अचा एक type का question में आपको और बताता हूं, हाँ, ये question आ सकता है, 30 words या 60 words में, ये type of a question है, इसमें क्या करता है, पता है, चत्त गड़के किसी भी एक स्वतंतरता से नानी को उठा देगा, freedom fighter को, और बोलेगा कि चत्त गड़के इतिहास बने इनका contribution बताईए, समझ रहेंगे नहीं समझ रहें, for example ठाकूर प्यारे लाल सिंग ठीक है, क्या बोलेगा, चत्त गड़के में इनका योगदान बताओ, समझ रहें, तब आपको ना पूरे जितने आंदोलन में ये थे, उन आंदोलनों का क्रक्स जो है, आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए, तब आप इनका योगदान बता सकते हो, समझ में आयाक आया, अब जैसे आपको याद है एक व्यक्ति, गजाधर साओ, नाम याद आ रहें, क्या थे, होमरू लीक बिलासपूर, हा की न, 30 वर्ट्स में आया था, 30 वर्ट्स का क्योशन था, कि गजाधर साओ जो है न, उनका चत्त गड़की तिहास में क्या योगदान है, समझ गे, तो न, दो योगदान दिखता है, एक योगदान दिखता है, होमरू लीक बिलासपूर, और दूसरा दिखता है, सिवेल डिसोबेडियन्स मूवमेंट के समय, तो सिवेल डिसोबेडियन्स मूवमेंट है, तो अभी अपन पहुँचा ही नहीं है, तो उसको तो छोड़ ही ग जब मैं आपको इस दृष्टी या इस विजन से बोला ना मेरे दिमाग में क्लिक किया या आई ये इसके दो फेमस अलग-अलग कोचिंग है ना हाख ही ना और मज़े की बात क्या है ट्रांसलेशन है हिंदी इंग्लिश नहीं है जी मैं कभी लाइफ में ध्यान नहीं दिया था अभी मैं बोला ना तो मेरे वो दिमाग में क्लिक किया अरे या या तो ऐसा होता है गर क्या ठीक है चलिए आगे बढ़े जाए महात्मा गांधी चत्रगण में प्रथम आत्मन फर्स्ट विजिट टू चत्रगण अब यह इसका डेट क्या क्या था महीना क्या था दिसंबर और वर्ष क्या था उनने सो तो वास्तविक्ता यह है कि हमने न सभी लोगों का नाम लिखा कौन-कौन चत्रगण आये उसमें न गांधी जी की नाम सबसे आखरी था लेकिन गांधी जी पहले आये थे गांधी जी चत्रगण में इवन नाकपूर अधिवेशन से पहले आये थे समझे की नहीं समझे क्लियर है न यह बात तो 20 और 21 दिसंबर 1920 का दिन था जब गांधी जी चत्रगण के प्रवास पे थे ठेक है कि नहीं है अच्छा महात्मा गांधी के साथ और कौन आये थे तो गांधी जीटो थे इनके साथ और कौन थे मौलाना शौकत अली हा की ना नहीं थे और मौलाना शौकत अली यह वही व्यक्ति थे जीनका संबंध किस से था खिलाफब मूवेन्ट समझ में आया क्रिशन संबंध में आएक रहा है पुरे भारत में चलेगा अच्छा नेक्स अगर आप ध्यान दो तो इनके साथ और कौन था पंडित सुन्दर लाल शर्मा जी तो कॉमन सेंस की बात हैं यह तो क्या है कॉमन सेंस की बात का है तो लेके वापस भी तो आएंगे कि बोल देंगे लें गांधी जी तुमन चल देत यह मूला थोड़ा स्था काम है कलकत्ता सुईती निकल जाते हैं तिंदी की समझ रहेंगे नहीं समझ रहें तो यह तो आएंगे ही ठीक है कि नहीं अब आने का उद्देश क्या था सच्चाईए है मूल उद्देश्था कंडेल नहर सत्यागरा में क्या करना थाग लेना ठीक है कि नहीं है भाग लेना तो थोड़ा हलका शब्द हो गया उसका नेत्रत्व करना उसको लीड करना महतमागान यहाग तो भाग ठोड़ना लेंगा लीट करेंगे nggak समझे की नहीं समझे यह बात था साथ में इन्होंने क्या किया तो इन्होंने चतिसगर में शहयोग जो आंदोलन है इस आंदोलन का प्रचार भी किया ठेक है की नहीं है छीक अब एक स्टोरी बताता हूं सुनना आपके मामा राइपूर बे रहते हैं आपके मामा कहां रहते हैं और आप रहते हों बिलासपूर तो आप अपने मामा गाओं आएं आप कहा हैं अपने मामा गाओं तो आपके मामा बोले कि कल 15 अगस्त है और गदर्टू रिलीज हुआ है, तो चलो तुमको मैं गदर्टू दिखा दू, समझ गए, आपके रायपुर आने का उद्देश ही क्या था, मामा का राना, हा कि न, प्राइमरी, सेकेंडरी, गदर्टू भी देख लिए, समझ में आया कि न आया, तो मूल उद्देश कंडेल सत्यागरे में शामिल होना था, आये तो सही हो गांदोलन कभी यहां पर प्रचार किया, बात ये थी, समझ में आया कि न आया, लेकिन न, MCQ आया है, उस MCQ में ये दोनों स्टेटमेंट था, उद्देश को लेकर, और PSC ने आंसर, कि सही हो गांदोलन के प्रचार के लिए आ तो मेरे को प्तार की गुरूब से थोड़ा सा सही नहीं लगता, सही तब नहीं लगता, जब वास्तविकता ये थी, कि वो तो नाकपुर अधिवेशन से असर, योग आंदोलन चालू होगा ना, तो actively कैसे उसके बारे में बताएंगे, यही बता सकते हैं कि एक नए आंदोल एक टांग, एक टांग, को तुम लोग खा दिये हो जी, नहीं हो क्या, कोई लेक पीस वाला एक अजन, कौन-कौन नॉन्विज खाते हैं हाथ उठाव, कोई तुम लोग आशा नहीं खाते हैं, जूट तो तुम लोग आशा बोलते हो ना, दो बार पुछनेक बाद चाथ हो पोःज खाते हो, दिमाग तो खाते हैं, सर, सर, इसको अचा करेंगे, तो नहीं होज़ागा सर, ठीक चली अब दो डेटै अलग-अलग देखते हैं, पहले देखते हैं कि बीज बारा क्या हुआ होगा ठीक है, बीजойдsociकों को क्या हुआ बहत बहते हैं, सबसे पहले पहूच राइपूर पहुंचे और जैसे राइपूर पहुंचे ना शौकादली और सुन्दलाचर्मा भी दे साथ में लोगों ने महात्मा गानी का स्वागत किया सबसे पहले और स्वागत करने के बाद ततकाल बुड न्यूज दिया कि कंडेल नहर सत्यागरा क्या हो चुका है सफल कंडेल नहर सत्यागरा क्या हो गया है सक्सेस्फुल हो गया है अब सुन्दलाचर्मा के जाने के बाद जो घटनाकरम हुआ था उसके बारे मुंको कैसे पता चलता उस जमाने में तो वाट्सप भी नहीं था ना कि मैसेज कर देते फोटो कीच के हम लोग जीद गये, we won ऐसा गर के तब जब वापिस आये पता चलक महात्मा गांधी के पहुँचने से पहले उनके नाम मात्र से कंडेल नर सत्यागरा जो है वो क्या हो चुका है सक्सेस्फुल हो चुका है अब चुकी गांधी जी दोजे दिन के प्रवास पर तो आये ही थे तो प्रवास को तो पूर्ण करते हा की ना तो यहां से गांधी जी कहां आ गए गांधी चो समझ में आया कि नहीं आया और यहां एक बहुत बड़ी क्या थी गैदरिंग थी सभा इसको इन्हों ने क्या किया संबोधन दिया प्रसाइड किया और लोगों से क्या अपील की इसमें लोगों से अपील की कि आप अधिक से अधिक संख्या में क्या करो अ सहयोग आंदोलन में भाग लो अ सहयोग आंदोलन में क्या करो अधिक से अधिक संख्या में पार्टिस्पेट करो, भाग लो पार्टिस्पेशन बहुत अच्छा होना चीए ठीक है कि नहीं है स्वदेशी वस्तूओं के बारे में भी लोगों को बताया फाइदा बताया, सब कुछ के हम हाथ मगानी में ठीक है कि नहीं है जी हा कि ना अब इसके बाद देखिएगा अगला डेट 21.12 सुबे 11 बजे कहां पहुंचे पता है तो सुबे 11 बजे ये पहुंचे धंतरी कहां पहुंचे और मकई चौक कौन से चौक कौन-कौन धंतरी से जी कोई नहीं हो तो मकई चौक में इनका स्वागत हुआ मकई चौक में क्या हुआ इनका लोगों ने इनको वेलकम कर लिया ठीक है अब गानी जी कहा है सभा तो होगी होगी की नहीं होगी तो ये जो सभा है न gathering सभा के लिए था जामू हुसैन का ठीक है की नहीं है अब देखना एक बाला के अंदर गान्धी जी सभा लेंगे सब लोग गान्धी जी देखने नहीं आएंगे आएंगे भीड़नी हो जाएगा बहुत तो बहुत भीड़ो गई तो बहुत भीड़ो गई तो एक सेठ थे जिनका नाम था क्या उमर सिंग काच्छी क्या नाम था उमर सिंग काच्छी तो सेठ उमर सिंग काच्छी ने गांधी जी क्या किया अपने कंधे पर बिठाया कहां बिठाया कंधे पर बिठाया और मंच तक ले गए कहां रग ले गाए? मंच तक और इसी के बाद एक नया चॉकलेट निकला जिसका नाम क्या था? मंच खाया ना मंच आप लोग? वो दो ठो चॉकलेट निकला था, पता है ना? एक दूसरे कॉंपिटिशन में पर्क और एक मंच पर्क मेरे इस आपसे कैटबरी का था गया अब मंच किसका है नसले का है ठीक है कि नहीं तो अलग-अलग कॉंपेटर्स नहीं हो गया हो गया ना डन अब सभाव हुई आपको यह व्यक्टी यार्ण है नामे भी नहीं असर या नाम अगर मैं बदल दू तो बाजी राओ कौन थे चुराओ का भाईशकार किये थे न प्रांती विधान परिशत से चुने गए थे निर्वेरोद ठीक है कि नहीं है इन्हों ने तिलक स्वराज फंड में कितने डाले 501 रुपए डाले कितने डाले 501 रुपए डाले ठीक है कि नहीं है और ये 501 रुपए है क्यों दिये गए अरे बाया वरिहद रूप में आंदोलन को चलाओगे क्या चाहिए फंड्स फंडिंग अब आप तो दुनिया प्रकार का तुम्रों के पास फंड्स का ओप्शन है हा कि ना उस समय क्यों आप्शन था फंड्स का उस समय फंड्स का या फंडिंग का जो में आप्शन था वो था पब्लिक फंडिंग क्या था पब्लिक फंडिंग कि लोग अपनी स्वेक्छा से जो फंड्स दे दे ठीक है कि नहीं है अब चुकि तिलक जी की मिर्टिव हुई थी, तो अस अयोग आंदोलन के लिए, क्रियानवन के लिए, एक्जिक्यूशन के लिए, जो फंड बना था, उसका नाम रखा था, तिलक स्वराज फंड, और उसी फंड में, सब लोग जो है, अपने-अपने, जो भी उनसे पैसा हो सकता, तो उस पैसे क्या किया करते थे, दिया करते थे, समझे की नहीं समझे, तो तिलक स्वराजपन में 501 रुपीज, 501 रुपे कौन दिये थे, बाजी राओ, खृदर, ठीक है कि नहीं है, फिन नारायन राओ, मेघा वाले, इनके आपर गांधी जी ने विश्रा किया हा कि ना और वश्राम करने के बाद महात्मा गांधी जो है, वो क्या किये, तो निकल गए कहा जाने के लिए, तो वापिस राइपूर रस्तेम कुरुद में, रुके लोगों से, भेट मुलाकात किये, ठीक है कि नहीं है, फिर कहा आ आ गए, राइपुर, ठीक है कि नही हैं अब ध्यान रटा बहुत इंपोर्टेंट है राइपुर में महिलाओं की सभा सभा का हुई था पता है यह सभा था आनंद समाज वाज नाले आनंद समाज लाइब्रेरी ठेक है कहा है कंकाली तलाब के सामने बावन पारा समझे की नहीं समझे यहाँ पर महात्मा गांधी जो है वो महिलाओं की एक सभा लेते हैं किसके द्वारा महात्मा गांधी के एक सभा हुई ठेक है अब यह जो सभा थी ना इसमें महात्मा गांधी ने महिलाओं से आवाहन किया कि आप लोग भी क्या करो तिलग स्वराज फंड में फंडिंग दो ठीक है कि नहीं अब यूस जमाने में महिलाओं के पास ऐसा कोई आय का साधन तो था नहीं कि कुछ फंडिंग अलग से पैसे को रुप में दे सके लेकिन हाँ एक चीज महिलाओं पास होता है वो क्या होता है जेवर गहना समझे के नहीं समझे तो बस फिर क्य क्या था महात्मा गांधी को यह जो महिलाए थी इन्होंने लग भाद 2000 रुपए वर्थ के गहने क्या किये थे तिलक स्वराज फंड में किसमें ने दिये तिलक स्वराज फंड में ठीक बात तिलाक स्वराज फंड में डाले हैं ठीक बात अब इसके बार महात्मा गांधी जो है यहां से कहा निकल गए नाकपुर 21 तो होई गया था 26 को सम्मिलन था नहीं था क्लियर है तो महात्मा गांधी का प्रथम जो आगमन था यह खतम हुआ ठीक बात हां की ना अब इसके बार ध्यान रखियेगा जंगल सत्याग्रा की अगर बात करो गया तो सामान्य रूप से 46 गड़के 80% जंगल सत्याग्रा जो है वो सब विने अबग्या आंदोलन के समय हुए किसके समय हुए civil disobedience movement के समय है ठीक है की नहीं है लेकिन पहला जो जंगल सत्याग्रा था यह होता है किसके समय है आज सही होगा आंदोलन non corporation movement के समय है समझे की नहीं समझे तो यह है सिहावा नगरी जंगल सत्याग्रा इंग्लिश में भी जंगल सत्याग्रा होता है ना ठीक है कि नहीं है फ्रेस movement मत कर दें जंगल सत्याग्रा और उसके बाद date आपको ध्यान है मैंने बताया था 21 1900 समझे की नहीं समझे 21 1900 हो गया यह बात done अब देखना अच्छे से सबसे पहले इसका कारण हमें समझने की ज़ुरत है इसका reason क्या था तो कारण यह था कि Britishers ने वन के या forest के प्रवेश और प्रयोग इन दोनों पर क्या लगा दी थी forest में entry और उसके use दोनों पर क्या कर दी इन्होंने रोक लगा दी तो बहुत एक चीज़ में बताओ अगर ऐसे कोई लोग हैं जो की क्या कर रहे हैं इन वनों का इस्तिमाल कर रहे हैं तो उन लोग का क्या हालत होगा अब माल लोग ऐसे कोई जन जाती है कोई ऐसे ट्राइब है जो की forest में रहती है और जीवन परियां तो लोग हमेशा से 200-500-1,000 पता नहीं कितने सालों से forest में रहे हैं अचानक से एक दिन आप उठो और बोल दो कि देखो ऐसा है भाईया तुम लोग ना वनों का इस्तेमाल नहीं कर सकते वनों प्रवेश नहीं कर सकते तब उनलों का क्या हालत होगा उनलों तो पूरा पूरा dependent किस पर है वनों पर dependent है और एक दिन उनके सारे अधिकारों खतम कर दो आप तो इसमें क्या होगी मतलब विद्रों की भाव में आएगी कि ने आएगी आएगी ना तो एक है बहुत बढ़ा कारण था दूसरा नारण क्या था बेकार तो इन सभी लोगों से बिटिशर क्या कराते थे बेकार कराते थे और बेकार का मतलब क्या है वर्क विदाऊट पेइमेंड भी ना मजदूरी के कारे कराना समझ में आया की ने आया ये दो महत्वपूर्ण कारण थे ढ़िक है जिसके कारण ये सत्याद्र हुआ अब कहा हुआ बताने की जौरत नहीं स्थान लिखा ही है सिहावा नगरी धमतरी जिला अब का अब का उस समय जिला नहीं था खेर है कि नहीं है डेड़ भी लिखा हुए 21-1925 ठेक है आचा अब ना इसमें कौन से स्थानी ये नेता थे स्थानी नेता बोले तो लोकल ली लाल सुम फिर हरक राम सुम ठेक है कि नहीं है उसके बाद पंचम सी सुम है शाम लाल हरक राम पंचम सी ठेक है कि नहीं है फिर अगले है वी शम भर पटेल फिर है शो भा राम साहू ठेक है कि नहीं है इसके बाद देखोगे राम नात राम हाकिना और फिर है आनंद राम क्लियर है इतने सारे लोकल लीडर्स थे क्या थे सारे सारे स्थानी नेता ठेक है कि नहीं है डन अब देखिएगा होता क्या है डेट था 21.1922 ठेक है कि नहीं है जंगल में क्या की गई मस्त कटाई समझ रहेंगे नहीं समझ रहें और उसके बाद अंग्रेजों को क्या किया गया सूचित कर दिया गया देखो भी यह ऐसा है कि तुम हमको मना किये हो तो हम जंगल में कटाई कर दिये हैं अब तुम लोगो जो ठीक लगता है तुम लोग कर लो समझ रहेंगे नहीं समझ रहे हैं चोरिस कटाई कर लोगे तो फिर किस काम का आपका सत्यागरा चोरिस कर लिए तो सत्यागरा कैसा सत्यागरा तो तब है ना जब आप बताओ कि आपके द्वारा नियम बनाया गया है उसको हम तोड रहें समझे की नहीं समझे आप कॉमन सें अरेस्ट ठीक है कि नहीं है और अरेस्ट करके पहरे लोगों कहा रखा गया राइपूर जेल कौम से जेल और वहाँ से उनको शिफ्ट किया गया नरसिह पूर जेल तो पहले राइपूर जेल और फिर कौम से जेल नरसिंग पूर जेल लोगों को ये कहा गया कि देखी ऐसा है कि आपना माफी मांग लीजिए जो लोग अरेस्ट हुए थे उनसे क्या कहा गया कि आप क्या करिए माफी मांग लीजिए तो लोगों ने क्या किया मना कर दिया माफी आफी नहीं मांग पाएंगे तो इस condition में 33 लोग इनको 3 महा की क्या हुई सजा और 6 लोगों को कितनी महा की सजा हुई 6 महा की सजा 33 लोगों को 3 महा की सजा और 6 लोगों को 6 महा की सजा ठीक है कि नहीं है अब इस बीच एहमदाबाद session of Congress था अब एहमदाबाद session से वापस कौन आए तो एहमदाबाद अधी वेशन यहां से वापस कौन आए तो में थे अपने पंडेट सुन्दलाल शर्मा जी ठाकी न अब इनके वही दो साथी क्या क्या नाम नारायन राव मेगा वाले ठीक है कि नहीं है हां कि ना और तीसरे कौन थे BCS बाबू छोटे लाल समझ गये की नहीं समझ गये अब देखते जाना क्या होता है हां जैसे यह लोग वापस आये ना इनको पता जला कि एक जंगल सत्याग्रा चल रहा है सिहावा नगरी में तो यह अन्य सत्याग्रियों को लेकर कहां पहुंचे सीना सिहावा नगरी सिहावा नगरी में लोगों उस बात किये बुले कि देखिये ऐसा है कि अभी हम लोगों ने कॉंग्रेस से पर्मिशन नहीं लिया इसके लिए ऐसे सत्याग्रा के लिए कॉंग्रेस से पर्मिशन नहीं लिया है क्यों क्योंकि नॉन कॉपरेशन मुउमेंट चल दया ना 21 से 22 हाँ कि ना तो क्या हुआ इनको कहा लोगों को कि अपन ना क्या करते हैं आंदोलन को स्थगित कर देते हैं जब तक हमको क्या ना मिल जा है पर्मिशन समझ में आया कि नहीं आया तो कॉंग्रेस से अनुमती मिलने तक क्या बोले कि ये जो सत्याग्रा है इसको क्या कर दो क्या कर दो स्थगित स्थगित कर दो इसे सस्पेंट कर दो भी के लिए टियर है आंदोलन स्थगित हो गया अब इसके बाद एक दिनना एक सभा होती है धमतरी में और इसमें सुन्दरलाल शर्मा जी कौन ये खूब निन्दा करते हैं बिटिशर्स की इसकी निन्दा करते हैं बिटिशर्स की ठीक है तरीकेस निन्दा कर दी अब बिटिशर्स क्या करते हैं तो सबसे पहले वन विभाग जो है इसकी कारिश एली में सुधार करने गोशना करते हैं इनका जो work culture इसमें क्या करेंगे अपन सुधार करेंगे और new thumb मजदूरी क्या करदेंगे fix कर देंगे ऐसी खोष्णा कौन कर दिया Britishers थो दबाव वना pressure create हुआ तो क्या बोले क्या कर देंगे तो new thumb मजदूरी दर्जो है उसको अपन ले आएंगे fix कर देंगे और क्या कर तो जो forest department है, उसमें जो work culture है, उसको क्या कर देंगे अपन, सहीं कर देंगे, ठीक है कि नहीं है, clear है ये बात, और उसके बाद मस्त तरीके इस क्या दिया जाता है, notice, किसको किसको, सुनलाल, समझ गया कि नहीं समझ गया है, प्लस, नरायन, राओ, मेघा वाले, समझ गया कि नहीं समझ गया है, और, notice देकर, इन दोनों को क्या आ जाता है, क्या, गिरिफ्तार, अरेस्ट किया जाता है, ठीक है कि नहीं है, फिर यात करो, 22 सुनलाल शर्मा, जेल में क्या लिखेंगे, जेल पत्रीका, क्रिष्णा, जन्मा, स्थान पत्रीका, सन्वाया, कनेक्ट हुआ, वहाँ से यहाँ, तो इस प्रकार से यह जो, पहला जंगल सत्याग्रा था, चत्रीका, यह क्या हो गया, खताब हो गया, तो चत्रीका पहला जंगल सत्याग्रा, सिहावा नगरी, पहला सत्याग्रा, कंडेल नहर सत्याग्रा, I hope आप लोग सनुझपा रहे हैं, जो मैं कह रहा हूँ, कोई दिक्कत है यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है, ठेक है, अब उसके बार हम लोग किस पर आ जाते हैं, तो प्रथम मिल मजदूर आम डोलन, ठीक है कि नहीं है, प्रथम मिल मजदूर आम डोलन, 1920, 1920, ठेक है कि नहीं है, अब देखिएगा, सबसे पहले, स्थान, लोकेशन, क्या था, बी एंसी, मिल, कहां था यह, राच, नाथ, सौन में आया कि नहीं आया, इसका नेत्रित्व कौन कर रहे थे, ठाकूर, प्यारे, लाल, सिंग, यह रेत्रित्व कर रहे थे, TPS, ठाकूर, प्यारे, लाल, सिंग, ख्लियर है यहां तक, अब ध्यान दीजिएगा, इनके ना दो जन संग्वारी भी थे, क्या क्या नाम, शिव, शंकर, याद आया, शिवलाल, मास्टर, और, शंकर, लाल, खरे, सबसे पहला कारण, इनके ना कार्य के घंटे कैसे थे, अधिक, more, समझे की नी समझे, कार्य के घंटे निश्शित नहीं थे, फिर इनका जो वेतन था, सालरी वो कैसा था बहुत, तो working hours more थे, और सालरी less थी, समझे की नी समझे, ये मूल कारण था दन तो कॉवन सेंस की बात इनों की मांग क्या होगी डिमांड क्या होगा कि कार के घंटे क्या करो 6 कर दो हा की न 8 आर्स और वेतन में वृध्धी हो हा की न और as a whole जो वरकिंग कंडिशन सो उसमें क्या हो सुधार समझ रहेंगे नहीं समझ रहे हैं और इसमें कुछ महत्वपूर्ण भी था महत्वपूर्ण ये था की 37 दिन की क्या होई थी हर्टाल 37 डेज का क्या होगा था स्प्राइप होगा हर्टाल हुगा था अब ये हर्टाल कब हुगा था तो ये हुआ था December 19 सब्ढ़ आया 1 December नहीं है न December 19 1937 37 दिन का क्या हुआ हर्ताल हुआ समझे के नहीं समझे और ये जो हर्ताल था इस हर्ताल के चलते ये total moment जो है ये grand success होता है ठीक है के नहीं है महतुपूर्ण में एक चीज़ और द्यान रपना कि इस समय बहुत फेमस एक लेबर लीडर थे जिनका नाम क्या था वीवी गिरी ये कहां आए चत्तिसगड ठीक है के नहीं है और चत्तिसगड में भी कहा राजनाद गाउदी जहां हो रहा है वहीं आएंगे अब हमारे घत्व आएंगी नहीं चलो मिलना है बगेल जीज मिलेंग करके ठीक है तो वीवी गिरी पहुँचे कहां चत्तिसगड के राजनाद गाउद क्लियर है की नहीं है अब इसको लीड करे थे ठाको ट्यारे लाल सिंग स्ट्राइक होने के बाद यह सक्सेस्फुल हो गया सक्सेस्फुल होने के बाद क्या हुआ जो मांगे थी वो कौन हो गई कार के घंटे घंटे जो है वो निर्धारित कर दिये गए और वेतन में क्या कर दी गई व्रिधी कर दी गई तो ये तो बहुत बढ़िया सा हो गया हा की ना अब इसके बाद Britishers को ये लगा कि ठाकुर प्यारे लाल सिंग की इस छेतर में ख्याती बहुत है बहुत अधा फेमस है आगे चलके हमारे लिए क्या हो सकते हैं खत्रा हो सकते हैं तो इस लिए क्या की अपता है इस लिए उनको जिले से निश्कासित कर दिया समझ रहे हैं की नहीं समझ रहे हैं हाला की गवर्नर ने उसमें हस्तशेथ किया इंटर्वीन किया और उस ओडर को निरिस्ट कर दिया समझे की नहीं समझे कि नहीं समझें आप लोग, clear है ये बात, तो इस प्रकार से successful था, पहला मिल मजदूर आंदोलन, ठीक है कि नहीं है, अब मिल मजदूर आंदोलन दो ठोग और है 1924 में और 1937 में, लेकिन उसको मैं separately पढ़ाऊंगा मैं यहाँ पर आपको असहयोग आंदोलन पढ़ा रहा हूँ, तो इसके सिर्फ और सिर्फ वही चीज़े बता रहा हूँ, जिनका संबंध किस से है, नॉन कॉपरेशन मुमेंट से, अब फाइनली नॉन कॉपरेशन मुमेंट के समकाली जितने घटना ग्रम थे, उन सभी घटना ग्रमों पर हम लोगों ने डीटेल में चर्चा कर ली, हाँ की ना, अब इस आंदोलन का क्या देख लेते हैं, अंत, ठीक है कि नहीं है, तो असहयोग, यह जो आंदोलन है, इसका अंत कैसे हूँ, ठीक है, टीन डेट याद रखना, चार फर्वरी, बारा फर्वरी और उसके बाद बारा मार्च, समझ गये कि नहीं समझ गये, चार फर्वरी, बारा फर्वरी, बारा, मार्च, चार फर्वरी को होता क्या है, चौरा, चौरी, ठीक है, चौरी चौरा बोल दोगा, तो भी चल जाएगा, ठीक है ना, चौरी चौरा बोलता है ना, चौरी, चौरा, कांड, चौरी-चौरा, इंसिदेंट, ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में गोरगपुर जिले में जगा थी चौरी-चौरा, यहां पर होता क्या है, पता है, कि जो आंदोलन कारी थे, और जो पुलिस वाले थे, उन दोनों की बीतमत जड़ाप हो जाती है, बुक्स को देखो के तो 22 लिखा रहते हैं, लेकिन गोरगपुर डिस्ट्रिक का ओफिशल वेबसाइट देखो जो 23 लेखा हुआ है, तो 23 लोग पुलिस वाले जलके मर गए, अब आपको पता है, यह जो असहयो का अंदोलन था, यह गांधी युक का अंदोलन था, मतलब ग गांधी जी के आईडियल्स पर यह चलता था, किस पे किस पे अहिंसा, सत्याग्रा और यहाँ पर क्या हो गई, हिंसा हो गई, और हिंसा होने के कारण महात्मा गांधी जो है, वो क्या हो गए, दुखी हो गए, इतने दुखी हो गए कि उन्होंने 12 फरवरी के दिन क्या कर द सब्सक्राइब आया क्या डेक्लेयर कर दिया आंदुलन क्या है अब फिनिश है खतम है और फिर 12 मार्च 1922 को महात्मा गांधी क्या हो गए अरेस्ट कर लिये गए सब्सक्राइब आया और फिर मार्च 1922 महात्मा गांधी की अरेस्ट के कारण बाजिर अउक्रदत क्या किये दूसरी बार इस्तिफा दे दिये किस से तो याद करो प्रोवेंशल लेजिसलेटिव काउंसिल प्रांती विधान परिशव से याद आया तीसरे बार चुना हुआ फिर कोई समझ गया कि नहीं समझ गया तो इवेंट से ऐसे हुए है न ध्यान रखना आगे पीछे आगे पीछे तो यहाँ पर असायोग आंदोलन पूरा पूरा क्या हो जाता है फिनिश हो जाता है खतम हो जाता है डन अब आगे जो है हम लोग अगले क्लास में क्या करेंगे तो एक सीक्वेंस में हम लोग आसायोग आंदोलन से या उसके जस्ट बात से जो घटना क्रम है उस घटना क्रम से स्टार्ट करेंगे और अपन लेकर कहा तक चलेंगे उसको तो सविनय अवग्या के शुरुवात तक और उसके बाद पूर एक आंदोलन चलेगा सविनय अवग्या आंदोलन सिविल डिसोबीडियन्स समझे की नहीं समझे आप लोग क्लियर है ये बात ठीक किसी को किसी प्रकार की कोई दिक्कत दिक्कत नहीं है ठीक है चलिए तो आज की क्लास को अपन क्या करते हैं यहीं तक रखते हैं फिर से आप सभी को 15 अगरिम बधाईयां शुप काम ना है मैं आशागरता हूँ कि आप लोग तन से तो आजाद है मन से भी कल आजाद हो ही जाएं ठीक है कि नहीं है मन अभी भी आपका बंधन में है औरना एक ही बात बोलूँगा आप लोगों पास खोने के लिए कुछ नहीं है आप लोग का अगर प्री नहीं निकला मेंस नहीं निकला तो कौन सा आपका सरकारी नौकरी है जिससे आपको निकाल देंगे है क्या ऐसी स्थिती खोने के लिए कुछ है पाने के लिए क्या है सब कुछ है तो आप लोग ना निडर होकर पढ़ाई करिए कैसे पढ़ाई करिए निडर होकर इसके बाद जो मिल जा है आपकी तो प्रगती ही है आप लोगा ग्रोथ है कि नहीं जो मिल जाए अगर सबसे निम्नपद मिल जाए तो भी ग्रोथ है और सबसे उच्च मिल जाए तो भी ग्रोथ है तो आपके पास पाने के लिए सब कुछ है, खोने के लिए कुछ नहीं है, be fearless be fearless go all out, एकदम मतलब जी प्राण लगा दो बाद में देखी जाएगी समझ रहे की नहीं समझ रहे है तो पियसिक तयादी में याद रखना एक ही व्यक्ति हारा है जो डर गया है जो syllabus देखकर डर गया, जिसको लगा नहीं हो पाएगा उससे कभी नहीं हुआ है और वो व्यक्ति जो अंतिमशर तक लड़ता रहा कैसे भी स्थिती में कैसे भी परिस्थिती में चाहे पूरा नहीं हुआ चाहे कोर्स नहीं कर पाया चाहे कोचिंग नहीं कर पाया चाहे कुछ भी परिस्थिती हो लेकिन अंतिमशर तक लड़ता रहा जितना target है उसका complete नहीं कर पा रहा है 80% हो रहा है 70 हो रहा है लेकिन निरंतर पर आसरत है उस व्यक्ति का paper निकल कर रहेगा आज नहीं तो कल समझ में आया की नहीं आया तो आपको कुछ नहीं सिर्फ और सिर्फ क्या लगाना है effort और वो भी inconsistent इन नहीं सिर्फ इन हटा दो इन नहीं consistent तरीके से persistent effort चाहिए समझ में आया की नहीं आया ठीक है insistent बिना रुके ठीक बात चलिए तो आप सभी से हम लोग कम मिलेंगे परसों मिलते हैं ठीक है प्रूंग्